हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको तीखा चटपटा खाने का मन हो रहा है तो इस मसाला पाव या मसाला ब्रेड की रेसिपी को 10 मिनट में बना सकते हैं। और दोस्तों, ये इतना टेस्टी है कि इसे खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने चार पाव ब्रेड लिया है। आप इसे नॉर्मल ब्रेड में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, तो इसको हम बीच से भी कट करेंगे। तो इस तरह से आप बीच से कट कर लें, क्योंकि हम बीच में मसाला स्टफ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चारों ब्रेड को बीच से काट लिया है और अब हम इसे टोस्ट करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक पैन में एक चम्मच बटर डाल दिया है। बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे और एक एक ब्रेड को इस तरह से हम पैन में रखते जाएँगे। तो ब्रेड को हमें अच्छे से उलट पलट करके हमें सेक लेना है। आप चाहे तो एक ही तरफ़ अभी टोस्ट करें, बाद में इसे हम एक बार और टोस्ट करने वाले हैं। तो देखिए, मैंने दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लिया है। अब इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। इसी तरह से और बाकी जो दो ब्रेड है उसे भी हम टोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने चारों ब्रेड को टोस्ट कर लिया है और वापस से मैंने फिर से एक से डेढ़ चम्मच बटर लिया है पैन में और बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। और इसमें डालेंगे कुछ सब्ज़ियाँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक टमाटर को बारीक कट करके, आधा शिमला मिर्च लिया है, दो हरी मिर्च ली है, अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच लहसुन की कलियों को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और साथ में मैंने एक प्याज को बारीक कट कर लिया है। तो यहाँ पर हम पहले डालेंगे हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन को डाल के इसको थोड़ा देर के लिए मिक्स करेंगे। फिर उसमें डालेंगे हम प्याज। प्याज डालकर हमें 30 सेकंड के लिए फ्राई करना है, इसे बहुत ज्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। उसके बाद हम डालेंगे शिमला मिर्च। आधा शिमला मिर्च को लिया है, इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। सब्जियों का जो क्रंच है उसे बने रहने देना है, बहुत ज्यादा फ्राई नहीं करना है। इसी के साथ टमाटर डाल देंगे, उसके बाद इसे मिक्स करेंगे। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, वन फोर्थ चम्मच जीरा का पाउडर, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, ये तीखा वाला है। इसी के साथ डालेंगे एक चम्मच pav bhaji masala. Pav bhaji masala नहीं है तो आप इसके जगह पे गरम मसाला पाउडर डाल दें आधा चम्मच, और साथ ही में डालेंगे वन फोर्थ चम्मच चाट मसाला पाउडर। सभी चीजों को डालकर एक बार मिक्स करेंगे और इसे मीडियम फ्लेम में पकाएँगे क्योंकि मसाले जल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और इसे अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही मसाले भुन जाएँगे हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस और इसे मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे और अच्छे से फिर से मिक्स करके एक कटोरी में ऐसे निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने ब्रेड लिया है, ब्रेड का एक पीस ऊपर से उठा लेंगे और इसमें हम मसाला स्टफ करेंगे। एक या दो चम्मच मसाला डाल दें और फैला दें। उसके बाद ऊपर से दूसरे स्लाइस से कवर कर दें। तो इसी तरह से हम सारे ही ब्रेड को स्टफ कर लेते हैं। फिर आपसे मिलते हैं। ब्रेड को मैंने मसालों से स्टफ कर लिया है और अब चाहे तो आप ऐसे ही इसे थोड़ा सा टोस्ट कर लीजिए दोनों साइड से और इसे सर्व कर सकते हैं। पर मैं इसे थोड़ा चीजी बनाने वाली हूँ। मैं इसमें डाल रही हूँ एक क्यूब चीज का। तो ये प्रोसेस चीज है, इसे हम इस तरह से ग्रेट करके डालेंगे।
ताकि जो हमारा मसाला पाव है बहुत ज़्यादा टेस्टी और चीज़ी बने। तो देखिए मैं इस तरह से इसमें डाल के ब्रेड से कवर कर देंगे। इस तरह से आप अगर चीज़ डाल देंगे तो बच्चों को बहुत पसंद आता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। तो चलिए मैंने सारे ही ब्रेड में चीज़ डाल दिया है और अब इसे हम वापस से उसी पैन में जिसमें हमने मसाला तैयार किया है उसी पैन में एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे बटर और मेल्ट करने के बाद हम सारे पाव को फिर से इसमें रख देंगे। तो मैं चारों पाव को एक बार में ही टोस्ट करने वाली हूँ। टोस्ट करने से क्या होगा, हमारा पाव भी टोस्ट हो जाएगा और साथ में चीज़ भी मेल्ट हो जाएगा। तो मैं दोनों तरफ़ से उलट पलट करते हुए इसे टोस्ट कर लूँगी। और देखिए हमारा दोनों तरफ़ से टोस्ट हो गया है और यहाँ पे जो हमारा चीज़ है वो मेल्ट भी हो गया है। बहुत ही टेस्टी हमारा मसाला पाव बनके तैयार है। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा हरा धनिया और प्याज के टुकड़े डाल देंगे, जिससे ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लगे। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा सेव वाला भुजिया भी डाल सकते हैं। दोस्तों, मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें और अपने घर पे इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.